नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अहमद पटेल अब नहीं रहे, यानी कांग्रेस के गांधी परिवार के बीच एक कोऑर्डिनेटर की भूमिका निभाने वाले अहमद पटेल की मौत से कांग्रेस को बहुत बड़ा झटका लगने वाला है। एक तरफ अहमद पटेल जैसे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जो गांधी परिवार को एकजुट रखने और साथ-साथ गांधी परिवार से बाहर के जो कांग्रेसी नेता हैं उनको गांधी परिवार के साथ जोड़े रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते रहे हैं, उनकी मौत के बाद गांधी परिवार और बाहर के कांग्रेसी नेताओं के बीच जो ब्रिज था वो ढह गया है। तो दूसरी तरफ गांधी परिवार के अंदर ही एक खलबली मची हुई है, हड़कंप मचा हुआ है और परिवार में फूट के बीज बोए जाने लगे हैं, क्योंकि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के बीच अब चुनने को लेकर कांग्रेस के अंदर गुटबाजी बढ़ गई है कि आखिरकार कांग्रेस किनके हाथों में सुरक्षित रहेगी। और इसलिए कांग्रेस के जो विरोधी गुट के लोग हैं, यानी कि राहुल गांधी के विरोध करने वाले लोग, इस बात पर चर्चा करने लगे हैं कि किसी तरह से प्रियंका गांधी को केवल उत्तर प्रदेश की राजनीति में सिमटे रखना ठीक नहीं है और उन्हें वहां से बाहर निकालकर राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस में एक बड़ी भूमिका दी जानी चाहिए। और इसके लिए जरूरी है कि प्रियंका गांधी को लोकसभा या राज्यसभा के माध्यम से दिल्ली लाया जाए और इसके लिए ही तैयारी चल रही थी। और इस बीच जो राहुल गांधी के विरोधी गुट के लोग हैं, यानी कि ग्रुप 23 में से ही एक जगह से ये बात उठी कि प्रियंका गांधी को लोकसभा का उपचुनाव लड़ाया जाए। तमिलनाडु के कन्याकुमारी में होने वाले उपचुनाव को लेकर चर्चा तेज हो रही है और इस बीच पी चिदम्बरम के बेटे और कांग्रेस के सांसद कार्ति चिदम्बरम ने एक सगुफा छोड़ दिया। उन्होंने प्रियंका गांधी को ऑफर दिया है कि कन्याकुमारी से वो लोकसभा का उपचुनाव लड़ें, ताकि जो कांग्रेस के सामान्य वर्कर हैं वो तमिलनाडु में जो कांग्रेस के लिए काम करने वाले वर्कर हैं वो और बीच के नेता भी वाइब्रेट हों, तमिलनाडु की राजनीति में एक वाइब्रेशन पैदा हो और कांग्रेस की भूमिका वहां बढ़ाई जा सके, क्योंकि लोकसभा के उपचुनाव के साथ-साथ वहां पर विधानसभा चुनाव भी होना है और अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी कांग्रेस भी जोर शोर से कर रही है और चिदम्बरम की बड़ी भूमिका वहां पर हो सकती है अगर वो वहां पर गांधी परिवार के किसी व्यक्ति को यानी प्रियंका गांधी को उपचुनाव लड़ने के लिए मना लें। और इसीलिए वहां पर जो कवायद चल रही है वो लोकसभा के रास्ते प्रियंका गांधी को दिल्ली लाने की है और प्रियंका गांधी के पीछे जो कांग्रेस के नेता खड़े हैं उसके कारण राहुल गांधी की बेचैनी बढ़ी हुई है, क्योंकि एक तरफ कांग्रेस में जो नेतृत्व का संकट चल रहा है उसकी पूर्ति करने के लिए कांग्रेस के कई नेता तलवार खींचे हुए हैं, जिसमें Ghulam Nabi Azad ने हाल फिलहाल में ऐसी बातें उठाई और कपिल सिब्बल, पी चिदम्बरम, यहाँ तक कि शशि थरूर जैसे नेता भी उनके साथ खड़े हैं, जो चाहते हैं कि किसी तरह से कांग्रेस को एक स्थायी अध्यक्ष मिले। सोनिया गांधी जो अंतरिम अध्यक्ष बनी हुई है कांग्रेस की, वो कांग्रेस को सही तरीके से संचालित नहीं कर पा रही हैं और सोनिया गांधी के कंधे पर सवार होकर राहुल गांधी कांग्रेस का नेतृत्व कर रहे हैं, लेकिन ऑफिशियल तौर पर वो नहीं दिखाना चाहते हैं कि वो कांग्रेस की कमान संभाले हुए हैं। इससे उनकी छवि को नुकसान पहुंचने का खतरा ऐसा लग रहा है। और राहुल गांधी के सलाहकार भी यही बात कह रहे हैं कि जिस तरह से कांग्रेस लगातार हार का सामना करना पड़ रहा है कांग्रेस को, वैसी स्थिति में अगर राहुल गांधी के कंधे पर अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी जाएगी तो सारे जो फेल्यूर हैं उसकी जिम्मेदारी भी राहुल गांधी को ही उठानी पड़ेगी और उस जिम्मेदारी से बचने के लिए राहुल गांधी अध्यक्ष बनना नहीं चाह रहे हैं। और दूसरी तरफ सोनिया गांधी अंतरिम अध्यक्ष बनी हुई हैं, लेकिन जो स्थितियां बदली है उसमें राहुल गांधी के विरोधी गुट के जो नेता हैं वो चाहते हैं कि राहुल गांधी को अध्यक्ष की जिम्मेदारी अब दी ही न जाए, इतना प्रेशर बनाया जाए कि तत्काल अध्यक्ष का चुनाव हो। और Ghulam Nabi Azad ने पिछले दिनों जो कहा था कि नीचे से ऊपर के स्तर पर, यानी कि डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक से लेकर स्टेट और केंद्रीय नेतृत्व तक, सीडब्ल्यूसी तक भी जो नए तरीके से चुनाव हो और कांग्रेस में पद जो मिले हुए हैं, जो अनावश्यक तौर पर लोगों को इंपॉर्टेंस दिया गया है, उनको इंपॉर्टेंस उस तरह से न दिया जाए और गुटबाजी को कम करने की कोशिश की जाए। लेकिन उनकी बात को तो अनसुना कर दिया गया और इस बीच उनके साथ जो खड़े हुए कुछ नेता हैं वो भी इस बात को स्वीकार कर रहे हैं। उनका मानना यही है कि राहुल गांधी से अब कांग्रेस चलने वाली नहीं है, कांग्रेस की कमान अब प्रियंका गांधी के हाथों में सौंपी जानी चाहिए और इसीलिए तमिलनाडु के उपचुनाव में उन्हें उतारने की तैयारी भी की जा रही थी। अगर तमिलनाडु के उपचुनाव में प्रियंका गांधी को लाया जाता है तो इससे कांग्रेस के अंदर जो चर्चा चल रही है उसमें दो तरह के फायदे गिनाए जा रहे हैं। एक तो लोकसभा में प्रियंका गांधी आएंगी और फिर लोकसभा में जो कांग्रेस के नेता हैं और कांग्रेस के जो सांसद हैं वो प्रियंका गांधी के साथ भी खड़े नजर आएंगे। दूसरी तरफ जो तमिलनाडु में विधानसभा चुनाव होने वाला है, उससे पहले अगर लोकसभा के चुनाव में प्रियंका गांधी तमिलनाडु में जाती हैं तो ऐसी स्थिति में एक कांग्रेस के तरफ से हवा चल सकती है, जिससे कांग्रेस की स्थिति थोड़ी मजबूत होगी और फिर से वहां के जो कांग्रेसी वर्कर, कांग्रेसी नेता हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे, ताकि विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस को एक मजबूत स्थिति में लाया जाए और कांग्रेस का प्रचार अभियान तेज हो सके। इस बात को लेकर ही वहां पर यह चर्चा चल रही है। लेकिन इस बीच कांग्रेस के अंदर जो बातें उठी उसमें ये कहा गया कि जब प्रियंका गांधी को लोकसभा या राज्यसभा के रास्ते दिल्ली लाया जाना है तो ऐसी स्थिति में प्रियंका को दक्षिण भारत की राजनीति नहीं करनी चाहिए। इसीलिए एक कंफ्यूजन पैदा हो गया है, क्योंकि जो राहुल गांधी पहले ही केरल पहुंच चुके हैं, केरल से वो लोकसभा चुनाव लड़े और जीते भी, लेकिन दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश, राजस्थान जैसे हिंदी हार्टलैंड में कांग्रेस की जो स्थिति कमज़ोर हो रही है उसको सही रास्ते पे लाने के लिए ज़रूरी है कि प्रियंका गांधी हिंदी हार्टलैंड के किसी क्षेत्र से चुनाव लड़े। और इसीलिए ये बात अभी थोड़े समय के लिए टाल दिया गया है कि कन्याकुमारी से होने वाले उपचुनाव में प्रियंका गांधी खड़ी होंगी या नहीं, लेकिन इस बात से चर्चा तेज हो गई है। चिदम्बरम साहब ने किसी न किसी स्तर पर अपने बेटे को आगे किया और कार्ति चिदम्बरम ने पार्टी प्लेटफॉर्म पर यह बात उठा दी और इसके पीछे का मकसद उनका अलग-अलग था। एक तो जो कन्याकुमारी लोकसभा क्षेत्र है वो कांग्रेस के एमपी एच वसंत कुमार की मौत के बाद ही खाली हुआ है। 2019 में उन्होंने बड़ी मार्जिन से वहां पर जीत दर्ज की थी, क्योंकि 2014 के चुनाव में वहां भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई थी। 2019 के लोकसभा चुनाव में एच वसंत कुमार ने छः लाख सत्ताईस हजार वोट पाए, जबकि भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को 3 लाख समथिंग वोट मिला था। और इसलिए इस बड़े मार्जिन को देखते हुए कार्ति चिदम्बरम को लगा कि इस बार भी जो उपचुनाव कन्याकुमारी से होगा वहां कांग्रेस की स्थिति अच्छी रहेगी और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ प्रियंका गांधी अगर चुनाव में लड़ती हैं और वहां पर एक बड़ी जीत दर्ज करती हैं तो ऐसी स्थिति में राहुल के बदले प्रियंका को खड़ा करना आसान हो जाएगा। लेकिन अभी तक इसके लिए हरी झंडी नहीं मिली है और राहुल गांधी के जो इर्द गिर्द रहने वाले लोग हैं वो चाह रहे हैं कि किसी भी तरह से अभी प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश की राजनीति में ही उलझाए रखा जाए, ताकि अगले लोकसभा चुनाव तक यानी 2024 तक राहुल गांधी को ही कांग्रेस का नेता बनाया जाए, कांग्रेस की कमान उनके अंदर ही रहे और प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश की राजनीति में उलझी रहे। लेकिन जो दो गुट बने हैं, उन दो गुटों के बीच चर्चा इसी बात की चल रही है कि अब राहुल गांधी के बदले प्रियंका गांधी को लाया जाना चाहिए ताकि उनके कमान में राहुल गांधी के नेतृत्व को चैलेंज किया जा सके। और ये स्थिति इसलिए आई है क्योंकि कांग्रेस में गांधी परिवार से के अलावा दूसरे को अध्यक्ष बनाना खतरनाक हो सकता है इन नेताओं के लिए भी। जो नेता राहुल गांधी के नेतृत्व पर सवाल उठा रहे हैं, उनको भी इस बात की जानकारी है कि अगर गांधी परिवार से बाहर किसी को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया जाएगा तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस में बड़ी फूट होना तय है और जो नेता राहुल के विरोध में हैं वो भी अलग थलग पड़ते नजर आएंगे। और यही कारण है कि वो लोग प्रियंका गांधी के ऊपर दबाव बना रहे हैं और उनके ऊपर दाव लगाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि अभी तमिलनाडु के कन्याकुमारी से होने वाले लोकसभा उपचुनाव में वो खड़ी होंगी कि नहीं, इस पर सस्पेंस बरकरार है। लेकिन इस चर्चा के बाद ये लगभग तय हो गया है कि अगले कुछ समय में प्रियंका गांधी अब केंद्रीय राजनीति में आएंगी, उत्तर प्रदेश से बाहर निकालने की उनकी तैयारी चल रही है। और अब जो अहमद पटेल सरीखे एक बड़े नेता की मौत के बाद जो कोऑर्डिनेशन था गांधी परिवार के बीच, उसमें एक मुश्किल आएगी, बड़ी मुश्किल आएगी। वो सबसे विश्वास पात्र थे और सालों तक जो सोनिया गांधी के पॉलिटिकल एडवाइजर रहे, गांधी परिवार के सबसे वफादार लोगों में से एक रहे, वो किसी न किसी तरह से कांग्रेस के दूसरे नेताओं को समझाते रहते थे, उनके साथ एक कोऑर्डिनेशन बनाते बनाए रहते थे, समन्वय की स्थिति रखते थे और साथ ही राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के बीच भी एक कड़ी बने हुए रहते थे। हर मुद्दों पर सोनिया गांधी को इस बात के लिए सलाह देते थे कि किस तरह से कांग्रेस के अंदर की गुटबाजी को रोका जा सके। और पिछले दिनों जब लेटर वार चला था कांग्रेस के अंदर, तो उस समय भी समस्याओं के समाधान में और कांग्रेस में के बीच जो हंगामा चल रहा था उसको कम करने में अहमद पटेल की बड़ी भूमिका थी। अब अहमद पटेल के न रहने से एक तो गांधी परिवार के भीतर जो कोऑर्डिनेशन होता था वो भी कम हो जाएगा और राहुल और प्रियंका गांधी के अपने अपने जो ऑफिस है, अपने अपने जो सलाहकार हैं, वो एक दूसरे के लिए राजनीति बना रहे हैं और ये दोनों आपस में भी प्रतिस्पर्धा करने लगे हैं। और दूसरी तरफ कांग्रेस के जो दो गुट बने हुए हैं वो भी इन दोनों के बीच दरार पैदा करने की कोशिश में लगे हुए हैं ताकि कांग्रेस को फिर से पटरी पर लाने के लिए प्रियंका गांधी के हाथ में उसके कमान सौंपे जा सके। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।